जोतिस एक विज्ञान है और इसे गहराई से समझा जाए तो जीवन में बदलाव संभव है तो आईए मैं करूँगी आपकी हर समस्या का समाधा नमश्कार सु स्वागतम वेलकम मैं निदी शिमाली आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ आज मैं आपके सामने एक जनवरी सोमवार से सांथ जनवरी रविवार तक का सापता ही क्राशी फल लेकर उपस्ति तो यूँ और सबसे पहले जान लेते हैं इस सपता में आने वाले कुछ विशेश व्रत और त्योहार्व के बारे में एक जनवरी को नव वर्ष प्रारम होने जा रहा है और ये अंगल नव वर्ष यानि हम पहुंच जाएंगे वर्ष दो हजार चौबीस में तो आप सभी को अंगल नव वर्ष की हारदिक शुपकामना है साथ जनवरी को सफला एकादची का पर मनाये जाएगा तो ये दो विशेश दिन इस सप्ता में आने वाले हैं अब बढ़ते हैं आगे और जान लेते हैं कि साल के इस प्रथम सप्ता में ग्रहों की स्तती कैसी रहेगी सरसे पहले ग्राओं के राजा सूर्य की बात करते हैं जो कि धनू राशी में विराजमान सपता इस सपता रहने वाले हैं सूर्य के साथ में मंगल और बुद्ध भी यूति करके धनू राशी में ही विराजमान रहेंगे शनी कुम्ब राशी में जो कि उनकी खुदकी राशी है उसमें गोचर ब्रह्मन करेंगे वही राहु मीन राशी में विराजमान रहेंगे गुरु अपनी अतिमित्र राशी मेश में विराजमान रहेंगे और केतु अपनी सम राशी कन्या में इस सप्ता विराजमान रहने वाले हैं शुक्र ब्रश्चिक राशी में विराजमान रहेंगे वहीं चंद्रमा तीन राशियों में सीह, कन्या और तुला इन तीन राशियों में साल की शुरुवाती सप्ता में गोचर भ्रमन करेंगे साती सप्ता बुद का राशी परिवर्तन होने जा रहा है वर्तमान में बुद अपनी मित्र राशी ब्रशिक में विराजमान है और साथ जन्वरी को वे अपनी शत्रू राशी धनू में प्रवेश कर जाएंगे तो इन ग्रह गोचर की इस्ततियों का क्या प्रभाव आपको साल के इस प्रथम सप्ता में देखने को मिलेगा उसके बारे में जान लेते हैं शुरू करते हैं इस सप्ता का साप्ता ही राशी फल और साथ ही मैं आपको बताने वाली हूँ कि नया साल शुरू हो चुका है तो बगवान भोले शंकर का अभिशेक करके आप इस नए शाल की शुरूआत कर सकते हैं तो राशी के अनुसार किस प्रकार से भगवान भोले शंकर का अभिशेक करें, जिससे भग्या आपका साथ देगा और ये आने वाला जो वर्ष है वो आपके लिए मंगल कारी रहेगा, तो इसके बारे में आज मैं आपको विशेश उपाय बताऊंगी, तो विडियो के अंतक आप मेरे साथ बने रही है और यदि आप अपनी पर्सनल जन पत्रिका के माधिम से अपने भविशे से संबंदित प्रशनों के उत्तर प्राप्त कर अपने भविशे को सवारना चाहते हैं, आने वाले वर्ष के बारे में और पर्सनल जन पत्रिका में ग्रहों की स्तती के ब पर अपलोड कर दियें तो आप अपनी राशिक अनुसार एन राशिपलों का लाप प्राप्त कर सकते हैं और दूसरे लोगों कोर review घरगे अबने की इक नो धुकल दे टीक तो अपनी राशिक अनुसारा राशिक कि धन आप जरूर से बर्द करें पांचवे छटे और साथवे भाव में गोचर प्रह्मन करेंगे सप्ता की शुरुआत आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट और अच्छी रहने वाली है चात्रों को मनवांचित परिणामों की प्राप्ती होगी हलाएं कि इस समय जो भी एक्जाम सोंगे वो आपके भविश्य की दिशा को निर्धारित करेंगे इसलिए डेडिकेशन से आपको पढ़ाई करनी है अब तक पूरे साल जो आपने मेनद की है उसका यतिस्ट पल आप अप प्राप्त करेंगे वहीं संतान की तरफ से इस समय आपको समाचारों की प्राप्ती होगी वर्क प्लेस पर कोई बड़ी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है जॉब स्विच करने की आपको सुअफसर इस समय प्राप्त हो सकते है परंतु आपको करनी चाहिए या नहीं यह आपको तैय करना होगा अगर आप अल्रेडी स्टेबल हैं तो आपको जुरुत नहीं है कि आप जॉब चेंज करें सब्ता का मिड आपके लिए मिला जुला रहेगा इस समय काम में दिक्कते आ सकती है जो नेने लिएं वो उल्टे पलट कर आपके उपर आ सकता है नुकसान की स्ततिया बढ़ सकती है बहुत केरफूल होकर आपको इस समय अपने कारियों में आगे बढ़ना होगा नहीं कारियों की चुरुआ से आप बचे इस समय स्वास समंदी समस्याओं से भी गुजरना पड़ सकता है इसलिए अपने स्वास का विशेश रूप से ध्यान रखे सब्ता का एंड यानी वीकेंड आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है फ्रेंड्स फैमली और अपने लाइफ मेट के साथ में आप कही न कहीं बाहर घूमने जाने का प्लैन मनाएंगे और उनके साथ कॉलिटी टाइम एक्सपेंड करेंगे साल 2024 के पहले दिन भगवान शिव का रुद्रा विशेग सहद और गंगा जल से आपको करना चाहिए आपका शुब रंग रहेगा लाल, शुबंक रहेगा चार और शुब दिशा रहेगी पूर्वदिशा अब आते हैं व्रशब राशी पर आपकी राशी से चंदर माइस वीग, चौथे, पाचवे और छटे भाव में गोचर ब्रमन करेंगे सब्ता की शुरुआत आपके लिए अच्छी नहीं होगी, इस समय आर्थिक समस्याओं से आपको गुजरना पड़ सकता है आपने आर्थिक रूप से बजट को देख करने, धारित करके, खर्चों को बैलेंस करके आपको चलना होगा बहुत ज़्यादा समस्याओं से आपको इस समय आगे बढ़ना होगा फर्ग प्लेस पर भी चुनोतिया आपके लिए तैयार है परन्तु आपको इन चुनोतियों से घबराना नहीं है और बढ़ते चले जाना है ये चुनोतिया ही आपको सफलता की मंजिल तक पहुचाएगी और सफलता का स्वाध भी इन चुनोतियों के कारण आपको दुगना देखने को मिलेगा इस समय आपको किसान वर्ग और जो दूट डेरी से सम्मंदित कारिय करते हैं के लिए ये समय बहुत ही अच्छा और कल्यान कारी रहेगा सब्ता का मेड आपके लिए मिला जुला रहेगा संतान पर नजर रखने के आशिकता है बच्चे भटक सकते हैं इसलिए उन्हें सही और उचित गाइडेंस देकर आप सही मार्ग पर ला सकते हैं की डाट कर गुसा करके बिल्कुल भी उनके उपर जोड जबर्दस्ती न करें वरना वे विद्रोही हो जाएंगे और और ज्यादा भटक जाएंगे इसलिए आप उन्हें सही तरीके से उनकी साइकलोजी में जाके आपको उन्हें हैंडल करना होगा इस समय चात्रों को भी पढ़ाई में कुछ कटिनाईयों का सामना करना पड़ सकता हैं परन्तु आपके होसले बुलंद रहे तो परणाम आपके लिए सार्थक जरूर सापित होंगे सपता का एन यानी वीकेंड आपके लिए इतना चा नहीं है इस समय यात्रा करते समय साफधानी रखें सीट बेल्ट हेलमेट का प्रयोग करें ट्राफिक नियुमों का पालन करें और लंबी दूरी की यात्रा खुद ड्राइव करके न जाएं प्रशब राशी के जातक सुख सम्रद्धी के लिए कच्चे दूद से महादेव का अभिशेक करें आपका शुबरंग रहेगा हरा, शुबंक रहेगा तीन और शुबदिशा रहेगी पश्चिम दिशा चलिए बढ़ते हैं आगे और आते हैं मिथुन राशी पर आपकी राशी से चंद्रमा इस वीक तीसरे, चौथे और पाँचवे भाव में गोचर प्रमन करेंगे सप्ता की शुरुवात आपके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट रहने वाली है कुछ इंपोर्टेंट काम आपके सफलता पूर्वक संपन हो जाएंगे कारियों में आरही दिक्कत हैं और परिशानिया भी दूर होती हुई दिखाई देगी छोटे भाई बैनों से आपकी ट्यूनिंग और भी अधिक बैतर होगी इस समय आप जो भी स्ट्राटजी बना रहे हैं उस स्ट्राटजी पर आप खरे उतरेंगे और डेफिनेटली उसका लाब भी आप राप्त करेंगे सप्ता का मेड आपके लिए इतना अच्छा नहीं है इस समय प्रॉपर्टी से समंदित काम अटक सकते हैं नहीं घर का सपना अधूरा रह सकता है इसलिए बहुत ज़्यादा सोच समझ कर डिसिजन लें कोई भी नहीं प्रॉपर्टी नहीं अपनी प्रॉपर्टी को बेचने का प्रयास करें परना उस प्रॉपर्टी के दाम सही नहीं मिलेंगे इस समय आपको मा से भी बहस करने से बचना होगा उनके स्वास का विशेस रूप से ध्यान रखें और अगर वो क्रोध और आविश में आकर कुछ बोल भी दे तो आपको शान्त रहकर उनकी बातों को सुनना है जब वे शान्त हो जाए तो अगर आप उन्हें अपनी बातों को रखेंगे तो डेफिनेटली वो आपकी बातों को समझेगी इस समय वर्क प्लेस पर भी कई चुनोते आपके लिए खड़ी रहेगी इसलिए आपको बहुत धहरे के साथ इस समय को निकालना होगा सपता का एंड यनी वीकेंड आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है आपके बच्चों से आपको अच्छा सप्राइज मिलेगा इस समय आप उनके प्रती गौरवान वित महसूस करेंगे और कॉलिटी टाइम अपने फैमिली के साथ एक्समेंड करेंगे नए साल के पहले दिन इस राशी के जातकों को दुर्वा मिला कर भगवान शिव का अविशेक करना चाहिए आपका शुबरंग रहेगा बूरा शुबंग रहेगा दो और शुबदिशा रहेगी दक्षन पूर्वदिशा अब आते हैं करक राशी पर आपकी राशी से चंद्रमाइस विक दूसरे तीसरे और चौते भाव में गोचर प्रमन करेंगे सप्ता की शुरुवात आपके लिए धनागमन सम्मंदी समस्याओं को उत्पन कर सकती है इसलिए पैसों के मामले में बहुत ज़्यादा सावधानी रखें घर की मेलाओं को आप प्रसन अचित करने का प्रयास करेंगे इस समय घर में मांगले कारिक्रमों की रूप रेखा भी रखी जा सकती है कुटुम में मान सम्मान भी बढ़ेगा सप्ता का मेड़ आपके लिए इतना अच्छा नहीं रहेगा राजनीती से जुड़ेवे लोगों को बहुत अच्छा फायदा होगा परन्तु अन्य शित्रों से जुड़ेवे लोगों को फुक फुक कर कदम रखने होंगे इस समय आप पर जूटे आरोप लग सकते हैं इनके लिए आपको थोड़ा सा डेडिकेशन दिखाना होगा अपने अधिकारियों से पर आपका विश्वास और अधिकारियों का आप पर विश्वास होना चाहिए कोई भी बात उनसे गुपत रखकर न करें और कोई भी कारिय ऐसा ना करें जिससे आपको बहुत बड़ी मुश्किल का सामना करना पड़ जाए सोच समझ कर डिसिजन लेना होगा सबका का एंड यानी वीकेंड आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है इस समय आपको अपनी जूटे वारोपों से क्लीन चीट मिल जाएगी मा का साथ और सयोग भरपूर देखने को मिलेगा वहीं सामाजिक कारिक्रमों में आपकी भागीदारी भी बढ़ेगी नए साल के पहले दिन कच्छे दूद में गंगा जल मिलाकर विश्दर का अभिशेक करें आपका शुब्रंग रहेगा गुलाभी शुबंक रहेगा तीन और शुब्दिशा रहेगी रक्षेन पूर्वदिशा अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं सीहे राशी का हाल आपकी राशी से चंदर माइस्विक खुद की राशी दूसरे और तीसरे भाव में गोचर ब्रवन करेंगे सत्ता की शुरूआत आपके लिए बहुत ही अच्छी रहने वाली है मन के अनुकूल कारियों से आपको मानसिक शान्ती की अनुभूती होगी घर के बुसुर्गों का आशिरवात प्राप्त होगा पारिवारिक सदस्यों के साथ मिलकर योजनाबत तरीकिसे जो भी कारेंगे उसमें भी अबुद्पूर्व सफलता के योग बनेंगे अध्यात्मिक कारियों में भी इस समय आपका मन अधिक लगेगा सप्ता का मेड़ आपके लिए इतना अच्छा नहीं है पैत्रिक संपत्ती समंदी विवाद खड़े हो सकते हैं इसलिए इन विवादों को स्पोर्टिंग ली आपको हैंडल करना चाहिए इस समय कोई भी कारिया ऐसा ना करें जिससे आपके पारिवारिक सदत से दुखी हो जाए इस समय सोथ समझ कर और फुक फुक कर अपको अपनी वर्ग प्लेस पर भी चलना होगा व्यापारी वर्ग जो नियमित रूप से कारे करना है किवलोनी को पूरा करने का प्रयास करें सब्ता का एंड यानी वीकेंड आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है आपके बल और पराक्रम मेवरदी होगी सेल्फ कॉंफिडेंस इंक्रीज होगा छोटे भाई बैनों का साथ और सयोग मिलेगा और इस समय आप अपनी इच्छाओं को पूर्ण करने का प्रयास करेंगे नए साल के पहले दिन महादेव की क्रपा पाने के लिए गन्ने के रस से शिबलिंग पर अभिशेक करें आपका शुबरंग रहेगा काला, शुबंग रहेगा छे और शुबदिशा रहेगी लक्षिन पश्चिम दिशा अब आगे बढ़ते हैं और आते हैं कन्या राशी पर आपकी राशी से चंदर माइस्विक, बारवे आपकी खुद की राशी और दूसरे भाव में गोचर रमन करेंगे सब्ता की शुरुआत आपके लिए इतनी अच्छी नहीं है, थोड़ा सा संबल कर रहे हैं प्लेस पर भी किसी से कहा सुनी हो सकती है, जगड़ा बढ़ने पर अधिकारी आपसे नाराज हो सकते हैं, नौकरी से भी हाथ दोना पड़ सकता है थोड़ा सा संबल कर रहने के आशिकता है, अपने सयम को ना खोएं और धैरिय के साथ अप इन समस्याओं को डील करने का प्रयास करें सपता का मेड आपके लिए इतना अच्छा नहीं है, थोड़ा सा आपको अपने ददियाल से कई विपरीत परिस्तितियों का सामना करना पड़ सकता है थोड़ा सा धैरिय बनाएं रखें, परिवार का साथ और सेयोग आपको भरपूर देखने को मिलेगा और इस समय जो भी कारें आप करेंगे उसका दूर कामी पैड़ाम आपको भोगना पड़ेगा इसलिए बहुत सकारात्मक दिशा में बढ़ते हुए आपको अपने कारें को अंजाम देना है सपता का एंड यानी वीकेंड आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा इस समय आपके जिस्तारों से आपके ट्यूनिंग और भी अधिक बैतर होगी घर में मैं माना सकते हैं जिससे घर का बातावरण और भी हल्दी होता हुआ दिखाई देगा नए साल के पहले दिन करन्या राशी के जातकों को बेल पत्र और भांग की पत्तियों से पत्तियों में गंगा जल मिला कर भगवान शिव का अविशे करना चाहिए आपका शुब्रंग रहेगा पीला शुबंक रहेगा पांच और शुब्दिशा रहेगी उत्तर पूर्वदिशा अब आते हैं तुला राशी पर आपकी राशी से चंद्र माइस वे ग्यारवे बारवे और आपकी खुद की राशी में गोचर ब्रह्मन करेंगे सब्ता की शुरुआत आपके लिए बहुत ही अच्छी रहने वाली है इस समय आपको अपनी मैनत का यथे स्ट्रफल प्राप्त होगा इस समय आपके कारिय दुरुद कती से संपन होंगे सुबसमाचारों से भरी शाल की सुरुआत रहने वाली है सब्ता का मेड आपके लिए मिला जुला रहने वाला है खर्चों की अधिक्ता की वज़े से थोड़े से फाइनेंशली अप डाउन आपको देखने पड़ सकता है थोड़ा सा अपने खर्चों को बैलेंस करके चलने का प्रयास करें सब्ता का एंड यानी वीकेंट आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है परिवार और कुटुम के साथ मैं आप अच्छा हॉलिडे मनाते हुए दिखाई दिंगे नए साल के पहले दिन शुद्ध घी से जटा धारी का अभिशेक करना चाहिए आपका शुब्रंग रहेगा ग्रे शुबंग रहेगा साथ और शुब्दिशा रहेगी उत्तर पश्यम दिशा अब आते हैं व्रश्चिक राशी पर आपकी राशी से चंद्र माइस वीक दसवे ग्यारवे और बारवे भाव में गोचर प्रमन करेंगे सब्ता की शुरुआत आपके लिए काम की अधिकता रहने वाली है इस समय आप दुगने जोसे अपने कारियों को करेंगे आप बहुत एनरजेटिक रहेंगे आपके साथ के सह कर्मी भी आपसे एक पॉजिटिव एनरजी लेते हुए दिखाई देंगे कई लोगों के लिए आप आइडियल साबित होंगे अधिकारी आपसे प्रसंद चितना जराएंगे पिता का साथ और सयोग आपको हर शित्र में देखने को मिलेगा सब्ता का मेडाते आते और भी अधिक आपको सुब समाचारों की प्राप्ती होगी विरोधी समाप्त हो जाएंगे इस समय आप अपने कार्य में दृत गती से आगे बढ़ेंगे हालनकि रुकावते जरूर आएगी परन्तु सोच समझकर किये गए निवेशों का परणाम लाब दायक रहेगा सब्ता का एंड यानि वीकेंड आपके लिए थोड़ा सा खर्चों से बरा रह सकता है इसलिए सोच समझकर खर्चे करें और कोई भी अनर्गल खर्च से बचें एक जन्वरी वर्स दोजार चौबिस को फ्रश्चिक राशी के जातकों को गंगा जल में सुगंद मिला कर भगवान शिव का अभिशेक करना चाहिए आपका शुबरंग रहेगा नारंगी शुबंक रहेगा छें और शुबदिशा रहेगी दक्षन पश्चिम दिशा अब आते हैं धनू राशी पर आपकी राशी से चंद्रमाइस वीक नवम दशम और एकादश भाव में गोचर प्रमन करेंगे ये समय आपके लिए रहेगा भाग्य वर्दक भाग्य आपका साथ देगा धुरे पड़े हुए कारे धुरुद कती से संपन होंगे कारियों में आरे ही दिक्कत है और परिशानी अभी समाप्त होती हुई दिखाई देगी इस समय आप योजनाबत तरीके से किये गए कारियों का विशेस लाप प्राप्त करेंगे भक्ती बावों से बरे रहेंगे धर्म कर्म के कारियों में आपकी रूची बढ़ेगी और मित्रों का साथ और स्योग बरपूर देखने को मिलेगा सब्ता का मेड आपके लिए इतना चाह नहीं है पिता से किसी बात को लेकर मदवेद हो सकते हैं उनसे बहस बिल्कुल भी न करें अपने कारियों को पूर्ण करने का प्रयास करें उनके एक्सपिरियंस का लाब आपको इस समय लेना चाहिए इस समय वर्क प्लेस पर अधिकारियों से आपकी ट्यूनिंग बिगड सकती है इसलिए अधिकारियों से ट्यूनिंग न बिगड़े मिसंस्टैनिंग क्रियेट न होने दे और शांत रहकर अपने कारियों को करने का प्रयास करें घर में बैन और भुवा के आगमन से घर का माहौल बहुत ही हल्दी होता हुआ दिखाई देगा सब्ता का एन यानी वीकेंड आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है बड़े भाई बैनों का आपको फाइनेंशली सपोर्ट देखने को मिलेगा जिससे आपके काम बनते चले जाएंगे साल के पहले दिन गंगा जल में बेल पत्रो दुर्वा मिला कर भगवान शिव का इस राशी वालों को अविशेक करना चाहिए आपका शुब रंग रहेगा नीला शुबंक रहेगा दो और शुब दिशा रहेगी उत्तर पश्चिम दिशा अब आते हैं मकर राशी पर आपकी राशी से चंदर माइस वीक आठवे नमे और दसवे भाव में गोचे प्रमन करेंगे सब्ता की शुरुआत आपके लिए यात्राओं से भरी रहेगी परंतु यात्राय आपके लिए सुखद और मंगल में पी रहेगी इस समय काम दृत ग आपको इस समय बचना होगा सब्ता का मेड इस समय भागे वर्दक नहीं है इसलिए रिस्की कामों में इंवस्मेंट से आपको बचना होगा अपने आपको कर्म प्रधान बनाए नए कारे की शुरुआत से बचें जो युवक युवतिया नौकरी की तलाश कर रहे हैं उनको निराशा जनक परिणामों का सामना करना पड़ सकता है वही थोड़ा सा आशावादी होकर आपको आगे बढ़ना होगा ताकि आज नहीं तो कल आप अपने परिश्रम का फल जरूर प्राप्त कर सकें नए और हायर एजुकेशन से जुड़े हुए छात्रों के लिए ये समय बहुत ही अच्छा और चैलेंजिंग भी रहने वाला है सपता का एंड यानी वीकेंड आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा पिता का साथ और सयोग आपको भरपूर देखने को मिलेगा उनके मार्दर्शन से बनाई हुई योजनों से आने वाले समय में आप बहुत आपको को गंगा जल में काले तिल मिलाकर महादेव का अभिशेक करना चाहिए आपका शुब्रंग रहेगा सफेज शुबंक रहेगा एक और शुब दिशा रहेगी उत्तर पूर्वदिशा अब आते हैं कुम राशी पर आपकी राशी से चंदर माईस वीक साथवे आटवे और नमे भाव में गोचे प्रमण करेंगे सप्ता की शुरूआत आपके लिए बहुत ही अच्छी रहने वाली है लाइफ पार्टनर का साथ और सेयोग मिलेगा आर्थिक रूप से आप उन्नत रहेंगे व्यापरी वर्ग नहीं योजनों का क्रियान वेन कर पाएंगे इस समय सोचे समझे कार्य साह समय पर पूर्ण होने से आपके मन में प्रसनता के भावुत पन होंगे आपकी कोई प्रिय खोई होई वस्तू आपको पुना प्राप्त हो जाएगी जिससे आपके मन में प्रसनता और अधिक बढ़ेगी सब्ता का मिड आपके लिए मिला जुला रहेगा इस समय लंबी दूरी की यात्रा को आपको अवोइड करना चाहिए कोई भी कारे जल्द बाजी में करने से बचे नए कारियों की शुरुआत से बचे जो रुटीन में काम कर रहे हैं उन्ही कारियों को करने का प्रयास करें सब्ता का एन यानि वीकेंड आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा धर्म कर्म के कारियों से जुड़ेंगे और परिवार के साथ किसी धार्मिक अनुस्तान का हिस्सा बन सकते हैं ने साल यानि वर्श दोजार चौबीस के पहले दिन इस राशी के जातकों को जल में सफेद पुछ पर डालकर भगवान शिव का अभिशेक करना चाहिए आपका शुबरंग रहेगा हरा शुबंग रहेगा तीन और शुबदिशा रहेगी पूर्वदिशा अब आते हैं मीन राशी पर आपकी राशी से चंद्रमा इसवेग छटे साथवे और आटवे भाव में गोचर प्रमन करेंगे ये समय आपके लिए बहुत ही बड़ी जिम्मेदारी का है इस समय आपको अपनी जिम्मेदारियों को समझना होगा गुप्त शत्रों से सावधा ही देंगे रुपए पैसों से संबंदित कारियों में सजकता बनाए रखें सप्ता का मेड़ आपके लिए इतना अच्छा नहीं है व्यापारी वर को खास कर नुखसान की स्ततियां हो सकती है इसलिए इस समय सोत समझ कर निवेश करें कोई भी नया कारी शुरूर ना करें ज खरियर रखकर और क्रोध और आवेश को त्याग कर आप अपने बाचीत के द्वारा समस्याओं का खल निकाल सकते हैं सप्ता का एंड यानी वीकेंड आपके लिए अच्छा रहेगा यात्राएं सुखदोर मंगल में रहेगी और कुटम से ससुरॉल से सुभ समाचारों की प तरदिशा तो यह है एक जनवरी सुमवार से साथ जनवरी रवीवार तक का सापता एक राशिपल अब मैं अपनी वानी को यहीं विराम देती हूं स्वस्त रहिए प्यस्त रहिए मस्त रहिए और हमीशा मुस्कुराते रहिए जै श्री रादिक रश्ना गुरुमा निधी श्री माली एक प्रसिध जोतिश आचार्य हैं उनके जोध पुरिस्थित जोतिश संस्थान में महामृत्युन जय, कालसर्प दोश, मा बगला मुखी, विवाह बाधा निवारन पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान, पंडितों द्वारा, पूर्ण विधिविधान एवं शासरुक्त रीती से संपन्न करवाई जाती है, अतह आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हैं तू, इन नंबरों पर संपर्क करे 8 9 5 5 6 5 8 3 6 2